Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक डबल कलर की डिजाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। ये पैटर्न बहुत ही आसान है बनाने में। इस पैटर्न को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं। स्वेटर में, जैकेट में, ब्लाउज में, फ्रॉक में, जहां आप चाहें इसको डाल सकती हैं। बहुत ही इजी है। आप अपने मनपसंद किसी भी दो कलर में इस पैटर्न को बना सकती हैं। राइट साइड है ये हमारे इस पैटर्न का और ये है रॉन्ग साइड। आठ सिलाइयों का हमारा ये पैटर्न है और इस डिजाइन को बनाने के लिए हमको फोर के मल्टीपल फंदे चाहिए प्लस वन हमारी ये डिजाइन बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने फोर के मल्टीपल फंदे लेके four plus four plus four plus four plus one किया है। टोटल ट्वेंटी वन फंदे मैंने इसमें लिए हैं। अब पहली सिलाई सीधी तरफ से इस डिजाइन को बनाना स्टार्ट करेंगे। तो पहली सिलाई पूरी हम बनाएंगे, देखिए इस तरीके से सीधा सीधा। पहली सिलाई राइट साइड पूरा सीधा सीधा। जितने भी फंदे आप अपने प्रोजेक्ट के लिए रख रही हैं, पूरी सिलाई हम सीधा सीधा बॉर्डर के जस्ट बाद इसको इस तरीके से बिनना स्टार्ट करेंगे। तो ये है हमारी फर्स्ट रो। ये देखिए सेकेंड रो पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। ये है सेकेंड रो पूरा उल्टा उल्टा। ये हो गई दूसरी लाइन हमारी कंप्लीट। थर्ड रो पूरा सीधा सीधा एक बार फिर से। थर्ड रो पूरा सीधा सीधा। फोर्थ रो पूरा उल्टा उल्टा। तो ये है हमारी बेसिक लाइनें डिजाइन स्टार्ट करने के पहले। तो ये चार सिलाई सीधा उल्टा सीधा उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए, ये हो गई हमारी चार लाइनें कंप्लीट। अब हम अपना सेकंड कलर लगाएँगे। यहाँ पे अपना सेकंड कलर लगा लेंगे। और अब देखिए हमारा डिजाइन जो है वो स्टार्ट होगा। तो पहला फंदा हम अपने अपोजिट कलर से सीधा बिन लेंगे। चार फंदों की हमारी डिजाइन है। पहला फंदा हमने बिन लिया, बाकी बचे ये तीन फंदे। तो अब देखिए ये जो हमारा बीच वाला फंदा है, जो चार सलाई हमने बनाई है, इसको हम काउंट करेंगे। देखिए ये जो देखिए इसके नीचे ये होल आ रहा है, तो एक, दो, तीन और ये चौथा, चार नीचे से ये देखिए तीन फंदे जो हमारे हैं बीच वाले फंदे से आप देखिए तो एक, दो, तीन और ये जो चौथा होल आ रहा है यहाँ से हम अपना ये धागा डाल के ऐसे निकाल लेंगे। इस तरीके से इसको अच्छे से लूज कर लीजिए। ये देखिए अच्छे से लूज कर लेंगे। और अब आप चाहें तो इसको यहाँ पे भी रख सकती हैं या आप इस पे ऐसे चढ़ा दीजिए। अब इसके बाद देखिए जो हमारे तीन फंदे थे, एक, दो, तीन, ये तीन फंदे ऐसे करेंगे और ये जो धागा हमने फंदा बनाया है इस तीनों फंदों के ऊपर से ऐसे निकाल देंगे। देखिए काफी लूज है ये धागा, इसको टाइट नहीं करना है। और अब हम यहाँ से एक फंदा फिर से सीधा बीनेंगे। ये तीन फंदे हमने बीने नहीं हैं, पहला फंदा बीना है, इसके बाद हम चौथा फंदा बीन रहे हैं। बीच के तीन फंदे हमने ये जो लूप बनाया था इसके बीच से निकाल लिया है और ये धागा देखिए ऐसे रॉन्ग साइड से हमारा आ रहा है। अब फिर देखिए, अब यहाँ पे फिर से हम अपना तीन फंदा काउंट करेंगे। ये एक फंदा हमने बिन लिया, इन्हीं चार फंदों को रिपीट करना है। तो ये एक फंदा हमने बिन लिया। अब ये जो तीन फंदा है इसका बीच वाला फंदा, तो एक, दो, तीन और ये चार, चौथा जो होल आएगा वहाँ से ये हम सलाई निकाल के धागा देखिए ऐसे फंसा के अपने इधर की तरफ ऐसे खींच लेंगे और इसको इस सलाई पे ऐसे चढ़ा दीजिए। इस तरह से आपको बिनने में आसानी होगी और ये फंदा आराम से इतनी लंबाई का ढीला खिंच जाएगा। ये अगर आपको लगता है टाइट है तो हल्का सा ऐसे खींच लीजिए। अब जो तीन फंदे हमारे हैं, एक, दो, तीन, इन तीन फंदों को ऐसे इस सलाई पे उतार लेंगे और ये जो धागा है इसको हम ऐसे इसके बीच से देखिए इधर करके ऐसे फंसा देंगे। फिर अगला फंदा हम सीधा बीनेंगे, एक फंदा, फिर अगला तीन फंदा लेंगे, बीच वाले फंदे के एक, दो, तीन और ये चौथा फंदा जो नीचे लाइन है, चौथी लाइन में नीचे ऐसे धागा निकाल के इस पर चढ़ा लीजिए और इसको अच्छे से ऐसे खींच लीजिए। आप इस सिलाई पे भी रख सकती हैं, लेकिन इस पे आप करके ऐसे खींच लेंगी तो ये अच्छे से ढीला हो जाएगा। आप एक, दो, तीन, ये और इस धागे को इसके ऊपर से ऐसे निकाल दीजिए। एक बार फिर से देखिए, एक फंदा सीधा, बस देखिए एक एक फंदे इसमें बिन रहे हैं, बाकी जो तीन तीन फंदे हैं वो नीचे से निकाले हुए लूप के बीच में से बस हम बिना बुने निकाल ले रहे हैं। फिर एक, दो, तीन ये जो फंदे हैं तो यहाँ से देखिए ये जो दूसरा फंदा तीन फंदों के बीच का, एक, दो, तीन और ये चार, चौथे होल में अच्छे से देखिए, ये अगर आप देखिए तो एक, दो, तीन और ये चार, ऐसे इस तरह से करके इस पे कर लीजिए और आराम से इसको ऐसे खींच लीजिए। अब ये जो हमारा एक फंदा बन गया, इसके बाद देखिए एक, दो, तीन, इन तीन फंदों को लेके ऐसे अपने राइट हैंड की सिलाई पे कर लेंगे और ये वाला ऐसे निकाल देंगे। इस तरह से करने से हमारा ये जो धागा है बहुत लूज रहेगा और आराम से हमारा पैटर्न बन जाएगा। फिर अगला फंदा सीधा, फिर तीन फंदे, देखिए अगर आप देखिए तो ये छेद जो दिख रहा है होल, एक, दो, तीन और ये चौथा, ये लाइन जो है यहाँ नीचे वाली लाइन में हम अपना फंदा ऐसे करके दूसरे कलर से निकालेंगे और इस सिलाई पे ऐसे ढीला करके चढ़ा लेंगे। अब एक, दो और तीन फंदा अपनी सिलाई पे लेके इसको ऐसे निकाल देंगे, लास्ट वाला फंदा सीधा। चार सिलाई हमने बना ली थी, पांचवी सिलाई में हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट हुआ है। अब हमारी जो छठवीं सिलाई है, ये जो हमने लाइट कलर बीना है इसको हम बिन देंगे। अब ये तीन फंदे जो हैं तो उसमें से ये पहला फंदा हम बीनेंगे, बीच वाले फंदे को बिना बुने उतार लेंगे और फिर ये तीसरा फंदा बिन लेंगे। फिर देखिए इन्हीं को हमें रिपीट करना है, तो ये देखिए एक जो हमने बिना है राइट साइड से और ये तीन फंदा जो हमने नहीं बीना था इसमें से एक फंदा उल्टा बिन लेंगे, बीच वाले फंदे को उतार लेंगे और फिर ये फंदा हम बिन लेंगे।
और ये फिर रिपीट पैटर्न देखिए, एक उल्टा। अब इन तीन फंदों में से एक फंदा बिन लेंगे, बीच वाला फंदा बिना बुने उतार लेंगे और तीसरा फंदा फिर से बिन लेंगे। यही चार फंदे का हमारा ये पैटर्न है। अब फिर एक फंदा बीच वाला, अब ये देखिए एक बिन लिया, एक उतार लिया और एक और उल्टा बिन लेंगे। ये वाला जो है इसको उल्टा बीनेंगे। इन तीन फंदों में से एक फंदा बीनेंगे, एक उतारेंगे और एक बीनेंगे। लास्ट फंदा उल्टा। ये हो गई हमारी छठवीं सलाई। सातवीं सलाई पूरा सीधा सीधा। अब जो फंदा हमने उतारा है उसको भी हम सीधा बिन देंगे। तो ये देखिए, ये दो फंदे जो हमने बीने थे उल्टे इसको, और ये जो एक फंदा हमने उतारा था इसको भी हम सीधा बिन देंगे। तो सारे फंदे इस तरह से, ये देखिए उतारे हुए फंदे को भी। तो ये है हमारी सातवीं सलाई, पूरा सीधा सीधा। ये हो गया। देखिए इस तरह से हमारा ये लीफ पैटर्न की तरह आएगा। अब आठवीं सलाई भी अपने इस लाइट कलर से पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। ये देखिए, और अब फिर से हम अपना फर्स्ट रो स्टार्ट करेंगे। अपने इस डार्क कलर से फिर से चार सिलाई हम सादा बिन लेंगे, बिना कुछ किए, सीधा उल्टा सीधा उल्टा। तो ये चार सिलाई अपने इस बेस कलर से फिर से बना लेते हैं। ये देखिए चार सिलाई बिल्कुल सादा हमने बना लिया, सीधा उल्टा सीधा उल्टा। और अब इस बार जब हमारी डिजाइन बनेगी तो देखिए इसी तरीके से ये ऐसे सीधा बिन लेंगे पहला फंदा। और अब ये जो तीन फंदे हैं, ये बीच वाला फंदा देखिए, अब यहाँ से आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। देखिए एक दो तीन ये हो गया, और चौथा हमारा आ जाएगा ये लाइट कलर। यहाँ से अब हम फंदा अपना ये इस कलर से निकालेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से निकाल के इस पे चढ़ा लेंगे और इसके बराबर से ऐसे लूज कर लेंगे। अब एक, दो, तीन फंदा ऐसे लेंगे और इसको इसके ऊपर से निकाल देंगे। बाकी सब सेम रहेगा जैसा मैंने बताया है अभी तक। ये देखिए, एक फंदा बीनेंगे, सेम वहीं से इसी के जस्ट ऊपर ये पैटर्न बन रहा है। आप चाहें तो बीच में यहाँ भी बना सकती हैं, लेकिन मैं जस्ट उसी के ऊपर बना रही हूँ। अब देखिए, फिर एक, दो, तीन, ये जो बीच वाला फंदा है तो आप अच्छे से देखिए तो एक, दो, तीन, ये लाइनें हमारी दिख रही हैं और चौथी लाइन आ जाएगी हमारी ये लाइट कलर की, क्योंकि बिनने में चौथा जो लाइन है हमारा सलाई पे है, जो चार सलाई हमने बीना है। तो ये लाइट वाले कलर से अब हम इसको निकालेंगे ऐसे। ये देखिए, अच्छे से इसके बराबर में खींच के लूज कर लीजिए। अब एक, दो, तीन, ये और ये इसके ऊपर से ऐसे, यही हमारा पैटर्न है। अब अगला फंदा सीधा, तो यही ये देखिए एक सीधा तीन फंदे का पैटर्न, एक सीधा तीन फंदे का पैटर्न। तो इस तरीके से हमारा ये पैटर्न आएगा। और अब इसके बाद फिर जैसा हमने नीचे बनाया है रॉन्ग साइड से, ये तीन फंदे हमारे बिन जाएँगे, बीच वाला फंदा हमारा उतर जाएगा। तो दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये पैटर्न आपको जरूर पसंद आएगा। अगर आपको ये डिजाइन पसंद आती है तो आप इसको जरूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिजाइन के संग, तब तक के लिए बाय।